अब आते हैं population interaction की बात करते हैं, कैसा कैसा population interaction होता है दो population के बीच में। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से पढ़ो अब 40 मिनट और, ठीक है, फिर चैप्टर खत्म हो जाएगा, ध्यान से पढ़ना, ठीक है। कैसा कैसा इंटरेक्शन होता है, ठीक है, population के बीच में इंटरेक्शन, ठीक है। तो कैसा कैसा इंटरेक्शन हो सकता है population के बीच में, या तो बेनिफिशियल इंटरेक्शन हो सकता है, भला हो रहा है, या डिटरमिनेंटल हो सकता है, नुकसान हो रहा है, या फर्क नहीं पड़ रहा है, या फर्क नहीं पड़, या फर्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो in nature animal, plants and microbes do not and cannot live in isolation but interact in various ways to form a biological community. Interspecific interaction arise from the interaction of population of two different species. तो यही interspecific interaction है, दो स्पीसीज के बीच में जो इंटरेक्शन है वो इंटरस्पेसिफिक हो सकता है। तीन तरह का हो सकता है, बेनिफिशियल हो सकता है, एक दूसरे से फायदा हो सकता है, नुकसान हो सकता है एक दूसरे से, और फर्क नहीं पड़ सकता एक दूसरे से। तो these are the three types of population interaction that can occur, ठीक है। आगे आते हैं, तो देखो मैंने एक टेबल के फॉर्म में बहुत डिटेल में ये बना दिया, ये इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, वैसे मैं अभी पूरा डिटेल में तुम्हें पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो एक एक करके अभी हम लोग लिख के पढ़ेंगे, बट तुम्हारे लिए मैंने एक टेबल के फॉर्म में आसान तरीके से डाल दिया है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट पहले एक बार ले लो, क्योंकि ये पूरा टेबल तुम्हारे नीट के लिए काफी हो जाता है, ठीक है, बट अभी हम डिटेल में इसको पढ़ाएंगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका, ले लिया स्क्रीनशॉट? एक बार स्क्रीनशॉट ले लो ताकि हम इसको पूरा डिटेल में पढ़ाएं फिर से। चलो बहुत ठीक, चलो आओ तो population interaction की बात करते हैं, ठीक है। तो अगर दोनों स्पीसीज का भला हो रहा है तो म्यूचुअलिज्म है। If both the species are benefited, क्या है? म्यूचुअलिज्म। अगर दोनों स्पीसीज का नुकसान हो रहा है तो कंपटीशन, ठीक है। एक का फायदा एक का नुकसान हो रहा है तो प्रीडेशन और पैरासिटिज्म। एक का फायदा एक का नुकसान हो रहा है तो प्रीडेशन और पैरासिटिज्म। एक का फायदा दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ रहा तो कमेंसलिज्म। अगर एक का नुकसान और दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ रहा तो एमेंसेलिज्म। एक एक करके इनका हम एग्जाम्पल देखते जाएंगे, ठीक है। ले लिया इसका स्क्रीनशॉट? जल्दी बोलो, आगे बढ़ेंगे। स्क्रीनशॉट ले लिया इसका?
कुछ पानी नहीं रखा, कोई नहीं, चलो हाँ बढ़े आगे। तो सबसे पहले बात करते हैं म्यूचुअलिज्म की। सबसे पहले हम बात करते हैं म्यूचुअलिज्म की। दोनों का भला हो रहा है, मतलब it is a positive positive interaction. ध्यान से सुनना, एनसीईआरटी के सारे एग्जाम्पल्स हम, ठीक है, एक दूजे का अगर भला हो रहा है तो उसको हम कहते हैं म्यूचुअलिज्म, ठीक है। याद रखिएगा, mutualism is an obligatory relationship, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Mutualism is an obligatory relationship, मतलब हम बने तुम बने एक दूजे के लिए, अगर तुम नहीं रहोगे तो हम मर जाएंगे, उमागो ट्रू लव, है ना। तो mutualism is an obligatory relationship, obligatory relationship, ये याद रखना कि भैया तुम नहीं हो तो हम नहीं हैं तुम्हारे बिना, ठीक है। It is a obligatory relationship, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। प्रोटो कोऑपरेशन ऑब्लिगेटरी नहीं होता, ठीक है। तो interaction between interacting species, example देख लो पहले कैसे कैसे हो सकता है, ठीक है। सबसे पहला, सबसे पहला एग्जाम्पल है लाइकेंस का। लाइकेंस किसके किसके बीच में एसोसिएशन है? फंगस और एल्गे, ठीक है। तो fungi, एल्गे और साइनोबैक्टीरिया के बीच में जो एसोसिएशन है इसको हम लाइकेंस कहते हैं। ऐसे देखो दिख रहा है लाइकेंस, है ना, ये लाइकेंस हो, ठीक है। अच्छा, रूट्स ऑफ हायर प्लांट और फंगस के बीच में जो म्यूचुअलिज्म है इसको हम माइकोराइजा कहते हैं, है ना। तो mycorrhiza is between roots of higher plant and roots of higher plant and fungus, ठीक है, roots of higher plant and fungus, ठीक है। सबसे इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट जो होता है म्यूचुअलिज्म का, it is between plant and animal species, it is between plant and animal species. क्या, कैसा कैसा, जैसे एक एग्जांपल पॉलिनेटर एंड plants, दोनों का भला हो रहा है, पॉलिनेटर वाले को कुछ ना कुछ खाने के लिए रहने के लिए मिल जा रहा है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल हो सकता है मॉथ एंड युक्का प्लांट, ठीक है। तो क्या होता है भैया, ओवी पोजीशन के लिए, अंडा रखने के लिए जगह मॉथ को युक्का प्लांट देता है और उसी चक्कर में इसका काम निकल लेता है, ठीक है। तो दूसरा fig plant and species of wasp, स्पीसीज ऑफ वास्प। इसमें भी क्या है भैया, इसमें भी तुम्हारा यही वाला चीज है, वास्प स्पीसीज फिग प्लांट के साथ रिश्ता निभाएगा और उसके बाद पॉलिनेट कर देता है इन्फ्लोरेसेंस को, ठीक है। सब पे सवाल आया हुआ है पीवाईक्यू में, ठीक है। एक जो सबसे इंटरेस्टिंग इवेंट है, एक जो सबसे इंटरेस्टिंग इवेंट है वो होता है जिसको हम कहते हैं स्यूडो कॉपुलेशन या सेक्सुअल डिसीट। स्यूडो कॉपुलेशन या सेक्सुअल डिसीट, ठीक है। क्या होता है बेटा, क्या होता है, क्या होता है कि एक प्लांट है, इसको हम कहते हैं, आ, ओफायरस, ठीक है। एक प्लांट है जिसको हम कहते हैं ओफायरस। तो ओफायरस क्या करता है, अपने आप को मिमिक करता है फीमेल बी की तरह, ठीक है, अपने आप को मिमिक करता है फीमेल बी की तरह। तो one petal of the Ophrys flower resembles to the female bee in size, colour and marking. अब लौंडे तो भोले वाले होते हैं, लौंडा आता है उसको लगता है कि अरे फीमेल बी मिल के, फीमेल बी मिल के, उस पर चढ़ गया, पॉपुलेट किया और आ गया वापस, ठीक है। तो male bee is attracted to the Ophrys because it perceives it as a female and pseudo copulates it. During pseudo copulation क्या हुआ भैया, पॉलन ग्रेन डस्ट हुआ और उसके बाद जब वो दूसरे फ्लावर के पास जाएगा तो उसका पॉलिनेशन हो जाएगा। तो यहाँ पे, यहाँ पे खाना नहीं मिला, यहाँ पे मिल गया इसको सेक्स। तो इसीलिए सबसे जागरूक मेथड है ये कराने का, ठीक है। धोखा कैसे बेटा, धोखा नहीं है ना। देखो क्या हुआ, सब बोल रहा था कि भाई खाना देते हैं, खाना देते हैं, पॉलिनेशन नेक्टर देते हैं, नेक्टर देते हैं, नेक्टर देते हैं। तो ये बोला कि भाई नहीं, कंपटीशन, ठीक है। अब इंसान को खाना दोगे और सेक्स दोगे तो क्या चूज करेगा, सेक्स ही चूज करेगा। तो वही बोला कि बेटर डील हम देते हैं, ठीक है। तो इसने सेक्स ऑफर कर दिया। अब बहुत बच्चे बोलते हैं कि सर ये कमेंसलिज्म हुआ, बी का क्या फायदा हुआ। ऐसा नहीं होता बेटा, बी का भी फायदा हुआ ना। समझो बात, क्या होता है कि तुम जब देखोगे बी के केस में, तो बी के केस में क्या होता है, क्वीन बी एक ही है, वर्कर हमारी क्या है, स्टेराइल है, ड्रोन हमारे क्या है, फर्टाइल है। अब मान लो कि कुछ ड्रोन को सेक्स करने के लिए मिल गया क्वीन के साथ, बाकी ड्रोन क्या करेंगे, दीवार में छेद करेंगे। तो उनके लिए ये मैकेनिज्म है, समझ में आया। तो सेक्सुअल डिसीट है तो म्यूचुअलिस्टिक रिलेशन ही, किसी ना किसी तरह से तो ड्रोन का भला हो रहा है ना, इमेजिनेशन से ही काम चल रहा है, बट चल तो रहा है ना, है ना। तो this is a mutualistic relation, it is not an example of commensalism. Clear है, समझ में आया बेटा, क्लियर है, हाँ या नहीं, ठीक है। तो हमने एग्जाम्पल क्या क्या देखा, हमने एग्जाम्पल देखा फिग प्लांट और वॉस्प स्पीसीज का, हमने देखा ओफायरस और बी, बम्बल बी कहते हैं उसको, ठीक है। हमने देखा, आ, लाइकेंस का, हमने देखा माइकोराइजा का। चार एग्जाम्पल्स हमने देखे जो आपके एनसीईआरटी में दिए हुए हैं। क्लियर? क्लियर, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते। दूसरा है कंपटीशन भैया, अगर दोनों का नुकसान हो रहा है, अगर दोनों का नुकसान है तो उसको हम कहते हैं कंपटीशन। दोनों का नुकसान हो रहा है तो क्या कहते हैं हम इसको? उसको हम कहते हैं competition. Competition refers to rivalry between living things from obtaining resources, territory, कुछ भी तरह का कंपटीशन हो सकता है, अलग अलग तरह का कंपटीशन हो सकता है। तो competition is a process in which fitness of one species is measured by presence of another species. ठीक है, कंपटीशन क्या है? अगर एक दूसरे स्पीसीज के रहने से तुमको तकलीफ पहुंच रही है तो वो तुम्हारा कॉम्पिटिटर, मतलब दोनों का आर खराब होगा, दोनों को दिक्कत है, दोनों को दिक्कत है तो कंपटीशन। ठीक है, तो fitness of one species is affected by the presence of other species, है ना। तुम और तुम्हारा भाई दोनों रह रहे हैं, ठीक है, तो भैया तुमको कैसा, कितना कष्ट होता है ना, होता है ना कि जीने नहीं दे रहा है, प्राइवेसी नाम का चीज नहीं है। तुम्हारे भाई का भी वही सोच रहा है तुम्हारे बारे में, तुम भी वही सोच रहे हो अपने भाई के बारे में, that is competition. ठीक है, एग्जाम्पल इसका देख लो, क्या क्या एग्जाम्पल एनसीईआरटी में है। पहला, Abingdon tortoise island of Galapagos में एक्सटिंक्ट हो गई जब गोट इंट्रोड्यूस किए गए थे। ठीक है, इसको हम कहते हैं गॉस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। तो गॉज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल बोलता है कि अगर दो स्पीसीज कंपीट कर रहे हैं तो इवेंचुअली एक स्पीसीज का काम तमाम हो जाएगा। अगर, अगर दो स्पीसीज कंपीट कर रहे हैं तो इवेंचुअली एक स्पीसीज का काम तमाम हो जाएगा। ठीक है, तो if two species compete for the same resource, one species will get extinct. ठीक है, one species will get extinct, इसको हम कहते हैं गॉज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। क्या था? आर्बिंगटन टॉर्टोइज। ठीक है, आर्बिंगटन टॉर्टोइज आराम से कछुआ चाल में मस्त खा रहा था, घास खा रहा था, घास खा रहा था, घास खा रहा था, कोई लोड नहीं था उसको। बट बकरी आ गई, बकरी फटाफट घास खा गई, तो आर्बिंगटन टॉर्टोइज का घास नहीं मिला, आर्बिंगटन टॉर्टोइज को घास नहीं मिला, तो वो एक्सटिंक्ट हो गया। ठीक है, सिंपल सिंपल सिंपल। तो इसको हम कहते हैं इंटरफेरेंस कंपटीशन, मतलब it is the competition in which it is the competition in which the feeding efficiency of one species is reduced due to the interfering and inhibitory pattern of other species. इसको हम क्या कहते हैं? Interference competition. क्लियर? चलिए आगे, तो कंपटीशन दो तरह का होता है, कैसा कैसा? एक को हम कहते हैं इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन और एक को हम कहते हैं इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन। अगर सेम स्पीसीज के बीच में कंपटीशन है तो इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन, अगर डिफरेंट स्पीसीज के बीच में कंपटीशन है तो इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन। याद रखिएगा, याद रखिएगा, याद रखिएगा कि inter specific competition less severe होते हैं एंड इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन ज्यादा सीवियर होते हैं, ठीक है। जैसे कंपटीशन दो शेर के बीच में, तुम देखोगे ना शेर एक ही होता है, मतलब शेर एक ही नहीं होता, मतलब एक ही शेर होता है जिसको मेट करने को मिलता है। तो कभी-कभी दो शेर के बीच में बहुत घमासान लड़ाई हो जाता है और एक शेर ऐसा इंजर्ड हो जाता है कि मर भी सकता है। तो इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन बहुत लीथल होता है। बट अगर शेर और हाइना के बीच का लड़ाई देखोगे तो दोनों दूर दूर रहते हैं, बट दोनों के बीच में कंपटीशन है, बट दोनों दूर दूर रहते हैं, अपना डिस्टेंस मेंटेन करके रहते हैं ना। हाइना कभी शेर को जाके लड़काता नहीं है, शेर भी बोलता है क्यों मुंह लगना है इसके, ठीक है। तो that is inter specific competition, but competition है दोनों के बीच में, रिसोर्स दोनों शेयर कर रहे हैं, राइट। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो it is the competition among individual of the same species, competition is among the member of different species यहाँ पे, ठीक है। Competing individuals of similar type of adaptation यहाँ पे डिफरेंट। तो हमेशा इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन कम सीवियर होगा, इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन ज्यादा सीवियर होगा। अब दो और एक देखो, पहला कॉर्नेल्स एलिगेंट एक्सपेरिमेंट, ध्यान से सुनना, ठीक है। कॉर्नेल ने क्या बोला कि अगर हम एक्सपेरिमेंट किया कि that on the rocky sea coast of Scotland larger and competitively superior barnacle, इसको बेलानस बोला, डोमिनेट करता है intertidal area and exclude the Chthamalus. तो क्या बोला कि भाई देखो बेलानस बड़ा है, बी से बेलानस याद रखो, बी से बड़ा याद रखो, ठीक है। कैथालमस छोटा है, ठीक है, बेलानस बड़ा है। तो भैया जब तुम्हारे घर पे क्या हुआ था, जब तुम्हारे घर पे बड़ा भाई है तो सब सामान तो वही कब्जा कर लेता था, करता था ना। तो तुम्हारा तो ग्रोथ रुका है, तुम तो ऐसे साइड में कोने में भीगी बिल्ली की तरह बैठे हुए हो, बट तुम्हारा भाई कोटा पढ़ने चला गया, तुम्हारा जो ऐश होता है, है ना, उसके बाद तो सब कब्जा अपना, right, that is competitive release, ठीक है। तो अगर, अगर हम बात कर रहे हैं, अगर हम बात कर रहे हैं कि बेलानस और कैथालमस दोनों है, ठीक है, तो बेलानस ग्रो कर रहा है, कैथालमस ग्रो नहीं कर पा रहा, बट अगर हम बेलानस को हटा दें तो क्या होगा, कैथालमस का ग्रोथ बढ़ जाएगा। इसको हम कहते हैं कॉम्पिटिटिव रिलीज, इसको हम कहते हैं कॉम्पिटिटिव रिलीज, ठीक है। तो a species distribution is restricted to a narrow geographical area due to the presence of competitively superior species.
बट जब वो स्पीसीज को हटा देते हैं तो ये एक्सपैंड करता है, जिसको हम कहते हैं कॉम्पिटिटिव रिलीज, है ना। तो अगर जो स्पीसीज, दो स्पीसीज कंपीट कर रहा था उसमें से एक कंपीटिंग स्पीसीज को हटा दिए तो दूसरे स्पीसीज का ग्रोथ बढ़ जाएगा। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं कॉम्पिटिटिव रिलीज। समझ में आया? समझ में आया बेटा? समझ में आया? क्लियर? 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 बहुत ठीक है। तो गॉस कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन हमने कर लिया। Competitive exclusion state that two closely related species competing for the same resource can not coexist, और एक खत्म हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, लेकिन, लेकिन अगर सवाल पूछे कौन सा ज्यादा रियलिस्टिक है, कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन या कॉम्प-, ये या रिसोर्स पार्टीशनिंग। देखो हम लोग विश्वास करते हैं भाईचारा में, हम मारने काटने में विश्वास नहीं करते, तो हम कहते हैं सब रहो सुखी से रहो, बंटवारा कर लो, आपस में नहीं बन रहा तो बंटवारा कर लो, मारने काटने में क्या रखा है। तो गॉस कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल को हम नहीं मानते, हम मानते हैं रिसोर्स पार्टीशनिंग को, हम मानते हैं को एग्जिस्टेंस को, है ना। हम क्या मानते हैं? हम क्या मानते हैं? हम क्या मानते हैं? को एग्जिस्टेंस को हम मानते हैं, को एग्जिस्टेंस को, हम रिसोर्स पार्टीशनिंग को नहीं मानते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा क्या मानते हैं हम? को एग्जिस्टेंस को, ठीक है। तो to combat exclusion, species facing competition evolves mechanism that promote coexistence या रिसोर्स पार्टीशनिंग, बंटवारा कर लो, ठीक है। एग्जाम्पल इसमें दिया है, MacArthur showed five closely related species of warblers living on the same tree were able to resist competition and they coexisted. क्यों? अपना टाइम फिक्स कर लिया, भाई इतने से इतने बजे तक हम देख लेंगे, इतने से इतने बजे तक तुम देख लेना। इसको हम कहते हैं रिसोर्स पार्टीशनिंग, इसको हम कहते हैं रिसोर्स पार्टीशनिंग। तो सवाल पूछे कि रियलिस्टिक ज्यादा कौन सा है, गॉस एक्सक्लूजन प्रिंसिपल या रिसोर्स पार्टीशनिंग, तो आप क्या बोलेंगे? Resource partitioning. क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? हाँ या नहीं? ठीक है। तो ये आ गया कॉम्पिटिटिव कंपटीशन। तो हमने देख लिया म्यूचुअलिज्म, हमने देख लिया कंपटीशन। अब हम देखते हैं प्रीडेशन। कंपटीशन में क्या होगा? दोनों का नुकसान है, लिख लो, it is a minus minus interaction. चलिए बहुत, अब आते हैं आगे, अब आते हैं प्रीडेशन की बात। प्रीडेशन क्या है?
Common feeding behaviour of natural animals, plants and micro organism where one species feeds on other species for survival and growth. मार के खा लिया, इसको हम प्रीडेशन कहते हैं, ठीक है। तो एक प्रे है, एक प्रीडेटर है। तो जिसको खाया, जिसको खाया वो क्या है, जिसको खाया वो प्रे है, और जिसको, है ना, एक प्रे है जिसको खाया, ठीक है, एक प्रीडेटर है जिसने खाया। तो याद रखिएगा प्रीडेटर का हमेशा भला हुआ, प्रे का हमेशा नुकसान हुआ। It is a positive और निगेटिव इंटरेक्शन, ठीक है। तो predator plays an important role by keeping the prey population under check, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। And predators are prudent in nature, सवाल आता है इसमें बहुत ज्यादा। और प्रीडेटर होना बहुत जरूरी है, क्लास में मॉनिटर होना बहुत जरूरी है ना। <clears throat> एग्जाम्पल, क्यों प्रीडेटर्स चाहिए, क्या होता है कि अगर कोई एलियन स्पीसीज को हमने डाल दिया जिसका कोई नेचुरल प्रीडेटर नहीं है, अभी देखो टिड्डे आ गए थे बहुत सारे, है ना, तो खेत का नुकसान हो गया। ecosystem को संभालने के लिए बुरे लोग अच्छे लोग दोनों चाहिए ना, तो प्रीडेटर भी आपको चाहिए, तभी प्रे स्पीसीज चेक में रहेगा, है ना। उसको थोड़ी पता है कि उसको कितने बच्चे पैदा करने हैं। तो जैसे एक एग्जाम्पल था कि प्रिकली पियर कैक्टस इंट्रोड्यूस हुआ था ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, और ये पूरे जगह फैल गया क्योंकि इसका कोई नेचुरल प्रीडेटर नहीं था। हमने क्या किया, फिर इसका प्रीडेटर लाया मार्केट से, ठीक है, इसका प्रीडेटर लाया और उसके बाद फिर इसकी आबादी कंट्रोल में हुई। तो हमेशा प्रीडेटर आपको चाहिए ecosystem में, हमेशा प्रीडेटर आपको चाहिए, ठीक है। तो predator helps in maintaining the species diversity in the community by reducing the intensity of competition. तुम सोचो ना, मान लो कि शेर मर जाए सारा, तो इनिशियली क्या होगा, डियर लोग का तो ऐश होगा, वाओ नो शेर, है ना, तो मस्ती से घूमेंगे, बट दबा के बच्चे पैदा करेंगे। अब वो इतने बच्चे पैदा कर देंगे कि इवेंचुअली घास खत्म हो जाएगा, और घास खत्म हो जाएगा तो इवेंचुअली पूरा डियर का population ही मर जाएगा। तो प्रीडेटर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ecosystem के लिए, ठीक है। एग्जाम्पल इसका देखो, in American Pacific coast the starfish Pisaster, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रीडेटर था, ठीक है। फील्ड एक्सपेरिमेंट में हमने क्या किया कि ये पिसास्टर को हटा दिया, तो देखा हमने दस स्पीसीज ऑफ इनवर्टिब्रेट एक्सटिंक्ट हो गया। मतलब प्रीडेटर हटा तो आपस में लड़ाई हुआ, आपस में लड़ाई हुआ तो दस दूसरे स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो गए।
समझ रहे हो ना, इसीलिए प्रीडेटर चाहिए, ठीक है। अच्छा, लेकिन सारे पावर अगर प्रीडेटर को दोगे तो दिक्कत हो जाएगा। तो प्रीडेटर्स को हम लोग प्रूडेंट इन नेचर बोलते हैं, predators are prudent in nature. और प्रे भी भैया अपना डिफेंस मैकेनिज्म रखा है प्रीडेटर से बचने के लिए। पहला क्या, इंसेक्ट और फ्रॉग जो है अपने आप को कैमोफ्लेज कर लेते हैं ताकि नहीं दिखे, ठीक है। Some species are poisonous, therefore they are avoided by predator, जहर है उसके अंदर, ठीक है। जैसे एग्जांपल मोनार्क बटरफ्लाई का टेस्ट बहुत खराब होता है, ठीक है, तो प्रीडेटर उसको नहीं खाता, ठीक है। मोनार्क बटरफ्लाई का इसको मिमिक्री कहते हैं, ठीक है। मिमिक्री अभी हम पढ़ेंगे, मोनार्क बटरफ्लाई, क्वीन बटरफ्लाई, ये हम लोग इवोल्यूशन में पढ़ेंगे, ठीक है, मिमिक्री यहाँ नहीं, ठीक। तो मोनार्क बटरफ्लाई का क्या होता है, टेस्ट बहुत खराब होता है क्योंकि वो पॉइजनस वीड खाता है लार्वल स्टेज पे, तो जिसके कारण प्रीडेटर उसको खाना पसंद नहीं करता। जैसे तुमको करेला खाना का मन नहीं करता ना, एग्जैक्टली वहीं पे यहाँ पे काम करता है, ठीक ठीक। <clears throat> तो monarch butterfly is highly distasteful. फिर दूसरा कैलोट्रोपिस ग्रास होता है, कैलोट्रोपिस ग्रास होता है। अब ये क्या होता है, ये प्रोड्यूस करता है कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स, तो इससे तुमको ऐसा ना बहुत गंदा गंदा फील होता है, मतलब अगर पौधा प्ला ये ग्रेजिंग कैटल उसको खाएगा तो उसको बहुत खराब फील होता है, है ना, तो इसके कारण वो उसको खाता नहीं है, तो इट प्रोड्यूसेस कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स। तो इससे क्या होता है, इससे क्या होता है, इससे जो ग्रेजिंग कैटल है don't feel good after eating it, है ना, तो इसके कारण इसको खाता नहीं है कोई, कैलोट्रोपिस ग्रास को नहीं खाता, ठीक है। दूसरा कांटा हो सकता है, तो अलग अलग प्रीडेटर से बचने का तरीका हो सकता है, ठीक है। थॉर्न्स किसमें, ओपुंशिया, अकेशिया, रोज, है ना, तो इसको भी कोई खाएगा नहीं। क्लियर है, यहां तक क्लियर है, प्रीडेशन समझ में आ गया, शाबाश, बहुत बढ़िया, ठीक है। ये हो गया प्रीडेटर खत्म। अब आते हैं पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म मतलब कि भैया हम रहेंगे भी तुम्हारे पास और खाएंगे भी तुम्हारे पास, ठीक है। तो parasitism is a again positive negative relationship, plus minus, ठीक है। तो relationship between two species of plants and animals in which one benefits and other के एक्सपेंस पे दूसरे का फायदा होता है, ठीक है। ये रहेगा भी और खाएगा, ठीक है। तो many parasites have evolve to be host specific. बिल्कुल भैया एकदम अपने आप को फिक्स कर लिया कि भैया कि हम इसी होस्ट स्पेसिफिक रहेंगे, ठीक, in such a way that both the host and parasite tend to co evolve. तो अगर मान लो होस्ट इवॉल्व किया तो पैरासाइट भी उसी तरह से इवॉल्व कर जाता है, ठीक है। तो कैसा कैसा पैरासाइट हो सकता है ये लिख लीजिए, टाइप्स ऑफ पैरासाइट। <clears throat> कैसा कैसा हो सकता है? सबसे पहला एक्टोपैरासाइट है ना, आउटसाइड बॉडी है ना, अगर बॉडी के बाहर है, लिव्स आउटसाइड बॉडी, मतलब बॉडी के ऊपर है ना, ऑन द बॉडी कह सकते हो, सॉरी आउटसाइड बॉडी सही सेंस नहीं बनाएगा, ऑन द बॉडी डालो। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा इसका? लीच है ना, टिक, ये सब ना क्या है, बॉडी के बाहर रह रहा है, है ना, एक्टोपैरासाइट। दूसरा एंडोपैरासाइट, बॉडी के अंदर रह रहा है, लिव्स इनसाइड द बॉडी, अगर बॉडी के अंदर रह रहा है तो क्या है, एंडोपैरासाइट। बॉडी के अंदर रह रहा है तो क्या है, एंडोपैरासाइट। एग्जाम्पल टेपवर्म, ठीक है, एंटमीबा, प्लाज्मोडियम, ये सब एंडोपैरासाइट है, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखना है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, human liver fluke is a trematode, मतलब इसका दो इंटरमीडिएट होस्ट होता है, ठीक है, it has two intermediate host. कौन कौन सा दो इंटरमीडिएट होता है होस्ट तुम्हारा? स्नेल एंड फिश, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। तो इसको दो इंटरमीडिएट होस्ट चाहिए होता है to complete its life cycle, NCERT में दिया हुआ है, to complete its life cycle, है ना, ठीक है। तो ये आ गया तुम्हारा एक्टोपैरासाइट, एक हो गया एंडोपैरासाइट, ठीक है। एक होता है हाइपर पैरासाइट, पैरासाइट के ऊपर पैरासाइट, ठीक है, parasite living on other parasite, क्या होगा इसका एग्जाम्पल? इसका एग्जाम्पल हो जाएगा बैक्टीरियोफेज, है ना। बैक्टीरियोफेज bacteria को खाता है, इकोलाई के ऊपर खाता है, ठीक है, इसको कहते हैं हाइपर पैरासाइट। अगर हम बोले होलो पैरासाइट, टोटल पैरासाइट, सब कुछ के लिए डिपेंडेंट है, ठीक है। होलो पैरासाइट क्या हुआ? Parasite completely dependent on host, इस पे सवाल आता है ऑन होस्ट, लिख लो। टोटल स्टेम पैरासाइट कस्कटा प्लांट है ना, और total root parasite Rafflesia. Rafflesia is the largest flower also, ठीक है, टॉलेस्ट फ्लावर एमोर्फोफैलस, ठीक है। तो ये आ गया होलो पैरासाइट, ठीक है। एक और तरह का पैरासिटिज्म होता है, that is brood parasitism, अभी आगे पढ़ते हैं, ठीक है। तो यही देखो, एक्टो पैरासाइट बाहर, एंडो पैरासाइट अंदर, ठीक है। तो एक्टो पैरासाइट का एग्जांपल लाइस, टिक, एंडो पैरासाइट का एस्कैरिसिस, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। Cutcuta is an ectoparasite that is commonly found in hedge plant, याद रखिएगा ये टोटल स्टेम पैरासाइट है, लिख लीजिए इसको, टोटल स्टेम पैरासाइट, ठीक है, बहुत बढ़िया, है ना। टेपवर्म तुम्हारा एंडो पैरासाइट हो जाएगा, डॉग फ्ली तुम्हारा एक्टोपैरासाइट होगा, बहुत बढ़िया। आइए एक और होता है, इसको हम कहते हैं ब्रूड पैरासाइटिज्म। अब देखो भैया, देखो तो in this parasite the parasitic birds lays its egg in the nest of the host and let the host incubate them, ठीक है। तो भैया क्या करता है कोयल कि कौवा के घोंसले में जाके अंडा देता है और कौवा का अंडा गिरा देता है, ठीक। अब कोयल और कौवा के अंडे में कुछ खास डिफरेंस नहीं है, कौवा सोचता है चलो यार अपना ही अंडा है, तो उसको भी इंक्यूबेट करके बच्चा पैदा करा देता है, ठीक है। और फिर कौवा के साथ धोखा हो जाता है और दोनों कौवा का तलाक हो जाता है कि फीमेल कौवा पे डाउट करता है मेल कौवा कि बताओ कहाँ से मुँह काला करके आई हो, ठीक है। तो ये स्टोरी हो जाता है, ठीक है। तो the egg of the parasitic bird has evolved to resemble to the host egg in size and colour to reduce the chances of the host bird detecting the foreign egg. Example, koel and crow. तो कोयल या कुकू Cuckoo bird lays its egg in crow's nest. तुम सोचो कितना मेहनत कर रही है आलसपना करने का, है? सोचो जब कौवा सेक्स कर रहा होगा तभी कोयल को भी बोल रहा होगा भाई यार मुझे भी अभी सेक्स करना पड़ेगा। कितना सारा डिपेंडेंसी है, ठीक है, हैं? कौवा मोटा अंडा दे दिया उसको भी थोड़ा मोटा अंडा देना पड़ेगा, तो बहुत दिक्कत है इसके ज़िंदगी में, है ना। चोरी करना भी आसान काम नहीं है, राइट। हम्म, तो ये वाला सीन है यहाँ पे, ठीक। चलो अगला आते हैं। अच्छा याद रख लेना, mosquito is a vector not a parasite, please याद रखना, वेक्टर या प्रीडेटर नॉट अ पैरासाइट, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है, ठीक है। खून पी रहा है लेकिन तुम्हारे बॉडी पे रह थोड़ी रहा है मच्छर कि हम तुम्हारे साथ रहेंगे, हम्म, नहीं रहता ना, तो इसलिए ठीक है। चलो हाँ आगे अब आते हैं कमेंसलिज्म। कमेंसलिज्म भैया मतलब सामाजिक कार्यकर्ता होता है मेरे की तरह, ठीक है, दूसरे का भला करे, अपना कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। तो प्लस जीरो है ना, सेवा भाव से, है ना, तो इसको कमेंसलिज्म कहते हैं। तो interaction in which one species benefits and the other is neither harmed और बेनिफिटेड, ठीक है। कैसे? Orchid growing an epiphyte on mango branch, barnacles on the back of whale, लगा हुआ बार्निकल चल रहा है, क्या दिक्कत है। Cattle egret and grazing cattle. अब कैटल एग्रेट में क्या होता है कि कैटल का फायदा नहीं है, ठीक है, एग्रेट बर्ड का फायदा है। एग्रेट बर्ड क्या होता है, जब कैटल पॉटी पे पैर रखता है तो उससे कीड़ा मकोड़ा बाहर आ जाता है, एग्रेट बर्ड उसको खा लेती है, तो कैटल पे चढ़ते रहती है, जैसे जहां पॉटी पे लात रखा कैटल का तो एग्रेट बर्ड उसको खा लेती है। सी एनिमोन और क्लाउन फिश, ये तुम्हारा भी है। सी एनिमोन प्रोटेक्शन दिया क्लाउन फिश को, सी एनिमोन का कोई खास फायदा नहीं है, ठीक है। The fish get protected by predators, anemone does not appear to derive any benefit by clown fish, तो इसको कमेंसलिज्म कहते हैं, ठीक है। एग्रेट कैटल वाला कैटल तुम्हें पता है, देखो है ना ये वाला, ये देखो, तो अभी क्या कर रहा है, इंतजार कर रहा है, जहां पॉटी पे लात लगे कैटल का वहां जाके खाना खा लेगा, है ना। तो यही, तो the egret constantly graze near the cattle because the cattle movement stirs and flushes out insects which would be difficult to discover, ठीक है। चल अभी थैंक यू नहीं, अभी दो चीज और है, ठीक है। कमेंसलिज्म हो गया। अब दो टर्म है जो आपके एनसीईआरटी में थोड़ा सा दिया है या नहीं दिया है, ठीक है। एक को हम कहते हैं प्रोटो कॉपरेशन, क्या होता है वो प्रोटो कॉपरेशन? प्रोटो कॉपरेशन मतलब दोनों का भला, ठीक है, बट ये फ्रेंड्स विद बेनिफिट वाला हिसाब किताब है, ठीक है। It is a non obligatory relationship, याद रखना, ठीक है, it is a non obligatory relationship, ठीक है, it is a non obligatory relationship, ठीक है। दोनों का भला है बट जरूरी नहीं है कि हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हो तो कोई बात नहीं, मरेंगे नहीं तुम्हारे बिना, सख्त लौटना है, ठीक है। तो it is a non obligatory relationship, proto cooperation, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है sea anemone and hermit crab. Sea anemone और हर्मिट क्रैब के बीच में जो है दैट इज प्रोटो कॉपरेशन, ठीक है। याद रखें, डिफरेंस जान जाइएगा, proto cooperation is a non obligatory relationship, ठीक है। इसमें हर्मिट क्रैब और सी एनिमोन में कभी कभी एग्जांपल में प्रोटो कॉपरेशन ऑप्शन में ही नहीं रहता, तो म्यूचुअलिज्म मार्क कर देना, ठीक है। अगर एग्जाम्पल में तुम्हारे नहीं है, प्रोटो कॉपरेशन ऑप्शन में नहीं है, तो म्यूचुअलिज्म मार्क कर देना, ठीक। आखिरी एमेंसलिज्म, ये तुम लोग के प्रजाति वाले हैं, ठीक है। पढ़ना लिखना है नहीं, टाइम पास करने आ जाना है और नुकसान करना है दूसरे बच्चों का जो पढ़ रहे हैं। एक आते हैं कुछ बच्चे, this sir is the best, तो बेस्ट भाई वही चीज़ें पढ़ो, लेकिन नहीं आके बताना है। एनीवेज, हाँ, तो एमेंसलिज्म, एमेंसलिज्म मतलब क्या हुआ, एक का नुकसान दूसरे को फर्क नहीं पड़ता, दुष्ट प्रजाति का आदमी है ना। तो एग्जाम्पल आ जाएगा पेनिसिलिन, है ना। तो पेनिसिलिन क्या होता है, मार देता है उसको, किसको मार देता है? पार्थीनियम ग्रास वीट को नुकसान पहुंचा रहा है, है ना। पार्थीनियम ग्रास का तो कोई फायदा हो नहीं रहा, तो इसको हम कहते हैं एमेंसलिज्म, ठीक है। तो ये हो गया population interaction खत्म।